दोस्तों, kisaan dharohar चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको करेले की खेती की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे। कैसे आप करेले की खेती में कुदरती खाद अपने आप घर पे बना सकते हैं, कैसी जलवायु में करेला उगाना चाहिए, करेले की खेती की तैयारी कैसे करनी चाहिए, क्या-क्या हमें सावधानियाँ बरतनी चाहिए और कौन-कौन सी करेले में बीमारियाँ लगती हैं, उनके क्या कुदरती उपचार हैं, हमें कौन-कौन से करेले की किस्में हैं जो लगानी चाहिए और एक एकड़ करेले की खेती में कितना उत्पादन होता है, इन सब का विश्लेषण हम आने वाली इस वीडियो में। एक एकड़ करेले की खेती में कितनी लागत आती है? करेले की खेती में 500 ग्राम बीज की मात्रा लगती है जो कि एक एकड़ में लगती है। B N R anti rabies 10 ग्राम के पैकेट में मिलता है जो एक सौ नब्बे रुपये का होता है। वो पूरा तो हमारे एक एकड़ में 500 ग्राम बीज लग जाता है। तो 500 ग्राम बीज और 10 ग्राम का एक पैकेट 190 के हिसाब से हमारा एक एकड़ का खर्च हुआ नौ हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये। गोबर की खाद और बायो फर्टिलाइज़र जैसे भूमि पाउडर वगैरह भी हमें करेले खेती में डालना पड़ता है, तो इसका खर्च आ जाता है पच्चीस सौ रुपये। फिर करेले की खेती में दो तीन निराई गुड़ाई का भी खर्च आता है, वो भी पाँच पच्चीस सौ रुपये के आसपास आ जाता है। और करेले की खेती एक विशेष तरीके से की जाती है जो कि बांस, जो कि हम आगे आने वाली वीडियो में दिखाएंगे, बांस के सेटअप तैयार किया जाता है। बांस का, वायर का, रस्सी का, ये सब वीडियो में आप देखेंगे तो उसका खर्च आ जाएगा पच्चीस सौ पच्चीस हज़ार रुपये। तो टोटल खर्च हमारा एक एकड़ करेले की खेती में उनतालीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस के अप्रोक्सीमेट जाएगा। ये वो बांस का सेटअप है जिसकी मैं बात कर रहा था। ऐसे बांस का सेटअप लगाते हैं और करेले की बेल इस बांस के सेटअप पे ऊपर चढ़ जाती हैं। ये देखिए आप इस वीडियो में। अब करेले की खेती इस बांस के सेटअप में क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इसमें एक तो फसल बहुत कम ख़राब होती है और ऊपर से करेला देखिए इसको तोड़ने में भी कितनी आसानी रहती है। इस ये पूरा एक करेले का खेत हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए कितने मोटे करेले लगते हैं और इससे ज़मीन पे टच ना होने के कारण करेला एकदम ख़राब होने से भी बच जाता है। ये सेटअप कैसे तैयार किया जाता है हम आने आगे आने वाली वीडियो में आपको पूरा इसका विश्लेषण करके दिखाएंगे। करेले की खेती कैसे करें आपको हमने बता दिया। ये सेटअप तैयार करने के लिए आपको एक अगली वीडियो में बताया जाएगा।
पूसा विशेष, यह किस्म बीज बुआई के 55 दिन बाद फल देना प्रारंभ कर देती है। इस किस्म के फल मध्यम, लंबे, मोटे व हरे रंग के होते हैं। इसका गुद्दा मोटा होता है और फसल का औसतन भार एक सौ क्विंटल के आसपास एक एकड़ में ये निकल जाती है। ये देखिए, आप इस वीडियो में देख सकते हैं। अब फसल की सुरक्षा कैसे करें। हमारी करेले की फसल में तीन तरह की बीमारियाँ जो अटैक करती हैं, एक रेड बीटल ये कीड़ा है, एक पाउडरी म्यूल्ड रोग होता है, ये भी फसल को ख़राब करता है, और एक एंथ्रेक्स वो नोज रोग, ये भी फसल को भारी नुकसान पहुंचाता है। रेड बीटल यह एक हानिकारक कीट है जो करेले के पौधे में प्रारंभिक अवस्था में आक्रमण करता है। रोकथाम, रेड बीटल से करेले की फसल को बचाने के लिए पाँच लीटर कीटनाशक को 40 लीटर पानी में मिलाकर सप्ताह में दो बार छिड़काव करना चाहिए। पाउडरी मिल्ड्यू रोग, यह करेले पे एक फफूंदी टाइप सा जम जाता है और गोल गोल गोलाकार आकार में जाल सा फैला रहता है। इसका कुदरती उपचार यह है, इस रोग से करेले की फसल को सुरक्षित रखने के लिए पाँच लीटर खट्टी छाछ यानी कि लस्सी, दो लीटर गौमूत्र और चालीस लीटर पानी, इन सबको मिलाकर इसके घोल का छिड़काव करते रहना चाहिए। प्रति सप्ताह एक छिड़काव के हिसाब से लगातार तीन सप्ताह तक छिड़काव करने से करेले की फसल पूरी तरह सुरक्षित रहती है। एंथ्रेक्नोज रोग, करेले की फसल में यह सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला रोग है। इस रोग से ग्रसित पौधे की पत्तियों पर काले धब्बे बन जाते हैं, जिससे पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करने में असमर्थ हो जाता है और पूरी तरह से बेल नहीं पनप पाती। इसका घरेलू उपचार क्या है? इसका घरेलू उपचार 10 लीटर गौमूत्र, 4 किलोग्राम आड़ू के पत्ते और 4 किलोग्राम नीम के पत्ते, 2 किलोग्राम लहसुन को उबालकर ठंडा कर लें, 40 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करते रहें और इस छिड़काव को एक ही बार फसल में करना है, इसे पूरी तरह फसल को बचाया जा सकता है। तो दोस्तों, अब हम बातचीत कर लेते हैं कि एक एकड़ करेले की खेती में कितना उत्पादन होता है। बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया गया करेले खेती में सौ क्विंटल से भी ज़्यादा एक एकड़ में हो जाता है, लेकिन यह हमारा उत्पादन मिट्टी की परिस्थिति है, उस समय कैसा मौसम रहा, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है किस एरिया में हमने खेती उगाई है। और रहे उत्पादन के हिसाब से, मान लीजिए हमारा मंडी में यह करेला एक ऐसी सब्जी है जो दोनों सीजन में मिलता है। इस ये 10 से बीस रुपये मिनिमम इसका रेट रहता है मंडी में। सोच लो सौ क्विंटल हमारे खेत में हुआ, एक क्विंटल सौ के जी का होता है, तो सौ क्विंटल हुआ तो इसका मतलब दस हज़ार के जी हमारे करेले का उत्पादन हुआ। और कम से कम रेट भी हम दस रुपये मान लें तो उत्पादन हमारा एक लाख रुपए का होगा। दस रुपये गुणा में दस हज़ार के जी तो एक लाख रुपए, और हमारा खर्च हुआ था उनतालीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस, तो कुल मिला के हमारा प्रॉफिट साठ हज़ार चार सौ पैंसठ या इकसठ हज़ार अप्रोक्सीमेट एक एकड़ में हम इतनी इससे पैदावार ले सकते हैं और इतना मुनाफा कमा सकते हैं।